Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक ही होंगे। आज जो मैं आप लोग से रेमेडी शेयर करने वाली, ये हमारे जो है सौ चीज़ों को ठीक कर देगा। यहाँ तक कि हमारे जितनी भी हमारी स्किन की प्रॉब्लम है वो सारी ठीक कर देगा। साथ के साथ जो है आपके फेशियल हेयर को ख़त्म करेगा, रिंकल्स को रिमूव करेगा, पिगमेंटेशन को ख़त्म कर देगा और हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा टाइटनेस लाएगा। ये जो मैं आज जो बताने वाली हूँ, सिर्फ हमें इसमें सिर्फ दो इंग्रेडिएंट चाहिए होगा, वो आगे मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। उससे क्या होगा कि हम लोग जो घर पे बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, जैसे gharelu nuskhe में क्या होता है कि जैसे कि लाइक आप लोग बेसन यूज़ करते हैं अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए, अपने फेशियल हेयर को हटाने के लिए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें आप लोग जो है आटे से अपने फेशियल हेयर हटाते हैं, पिगमेंटेशन को भी हटाया जाता है, गुलाब जल यूज़ करते हैं, बहुत ऐसी अनेक चीज़ें होंगी जो आप लोग अपने चेहरे पे कुछ ना कुछ जो करते रहते हैं। मगर आपको अब इसके बाद जो है कुछ नहीं करना होगा, आपको सिर्फ दो चीज़ें लेनी होगी। I think आपको दो चार रुपये की जो चीज़ है वो मार्केट में नियर बाय पे मिल जाएगी। आप इस तरीके से करेंगे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ, आपके जो है फेशियल हेयर के साथ साथ पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम्स है, एक्ने की प्रॉब्लम है, साथ के साथ जो है अगर आप लोगों के जैसे रिंकल्स आ जाते हैं और आपकी स्किन को टाइट करना चाहते तो वो सारा ठीक हो जाएगा। आज जो मैं रेमेडी शेयर कर रही हूँ, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आने वाली है। बट हाँ, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोगों को वीडियो देखते देखते अच्छी लग जाए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा सोशल मीडिया पे, अपने व्हाट्सएप फ्रेंड पे, ट्विटर पे, और साथ के साथ Subscribe कर लीजिए। Subscribe बटन नीचे रेड कलर का है, आप उसे प्रेस कर दीजिए। साथ के साथ एक छोटा सा बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर दीजिए। जब भी कोई मेरी लेटेस्ट वीडियो आएगी तो सबसे पहले आप इसे वॉच कर सकेंगे। चलिए रेमेडी बताती हूँ मैं आज का नुस्खा जो बहुत ज़्यादा कारगर साबित होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
यहाँ पर मैं सबसे पहले लेने वाली हूँ फिटकरी, जिसे एलम के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर मैं फिटकरी ले रही हूँ। आपको पता है कि ये हमारे चेहरे की झुर्रियों को भी ख़त्म करता है, यहाँ तक कि हमारे पिगमेंटेशन को ख़त्म करता है, एक्ने की प्रॉब्लम को ख़त्म करता है, हमारे डार्क स्किन को भी ख़त्म करता है। यहाँ पर मैं जो पिगमेंटेशन के लिए और फेशियल हेयर के लिए लेने वाली हूँ, हमें इसका जो है बारीक जो है पाउडर बना के रखना है। हमें आधे चम्मच के बराबर इसको जो है फिटकरी को लेना है। फिटकरी में इसमें जो हमें ऐड करना होगा। और फिटकरी के बहुत से ऐसे फ़ायदे हैं जो हमारे जो स्किन से रिलेटेड है सारे ठीक कर देता है। और इसके अंदर हमें जो है दही पानी ऐड नहीं करना है ना, हमें इसके अंदर जो है और चीज़ें ऐड करनी है, ना बेसन ऐड करना है। यहाँ पर मैं जो एक गुलाब जल की बॉटल ले रही हूँ, बीस से पच्चीस रुपये की ये बॉटल है। हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच जो है गुलाब जल ले लेंगे और इसको अच्छे से एक पेस्ट बना देंगे। थोड़ा सा ये फूल जाएगा, उसके बाद हम इसकी जो अच्छे से मसाज ज़रूर करेंगे। हमें किस तरीके से मसाज करना है मैं आपको आगे दिखाती हूँ। और इसको इस तरीके से इसको अच्छे से घोल लेना है। आपको जो एक से दो मिनट के लिए इसको रेस्ट देना है। इसके बाद आपको इसको अपने जो है चेहरे पे लगाना है। थोड़ा सा आप पेस्ट टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा कि आपको कोई स्किन का इरिटेशन ना हो रहा हो।
फिटकरी जो है, हम एलम जो जिसका कहा जाता है, वो बहुत ही ज़्यादा जो है गुणकारी होता है, बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है हमारी स्किन के लिए। हमें इसको जो इसे जो है मैंने अपने चेहरे पे लगा के आपको दिखाया। बस आपको इसको ऐसे ही लगाना है 10 से 15 मिनट के लिए। आप इसको वीक में जो है 2 से 3 बार यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आपके जो जितने भी छोटे-छोटे जो हेयर्स है, फेशियल हेयर है, वो सारे रिमूव हो जाएंगे। हमें इसको हल्के हाथ से इसको अच्छे से रब करना है। रब करने के बाद हमें जो है जब ये ड्राई हो जाए तब हमें इसे ठंडे पानी से इसको वॉश कर लेंगे। और इस तरीके से आप इसको पूरे चेहरे पे अपने बॉडी पे लगा सकते हैं। और देखिए मैंने अपने फेस को अच्छे से मैंने जो है साफ़ कर लिया है।
देखा आपने, इस रेमेडी को बनाना बहुत आसान है। आप चुटकियों में बना के जो है आप इसको जो है अपने घर पे इसको बना के अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको अपने बॉडी पे किसी भी हिस्से पे लगा सकते हैं। यहाँ तक कि आपकी अगर सन टैन की प्रॉब्लम हो रखी है तो वो भी आपकी स्किन ठीक हो जाएगी। अगर आपकी स्किन जो है बहुत ज़्यादा ड्राई है, डैमेज है, तो वो भी सारी ठीक हो जाएगी। इस तरीके से यूज़ करेंगे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रिजल्ट देती हूँ कि आप लोगों को जो है इससे अच्छा बेटर रिजल्ट मिलने वाला है। आपको इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना पड़ेगा कुछ भी इंग्रेडिएंट के। आपको बेसन इकट्ठा करना है, आटा लेना है, शहद लेना है, नींबू लेना है, ऐसा कुछ भी नहीं। सिर्फ आपको दो चीज़ें लेनी होगी, जैसे मैंने आपको दिखाया, फिटकरी और गुलाब जल। बस इन दो चीज़ों से आप जो अपने फेशियल हेयर को ठीक कर सकते हैं, पिगमेंटेशन को ठीक कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इससे ठीक किया जा सकता है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को आज की रेमेडी अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करके जाना, किसी भी एंगल में अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड के साथ, व्हाट्सएप फ्रेंड, सोशल मीडिया पे, और साथ के साथ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। Bye bye, take care.